हेलो दोस्तों, आप सबका एक बार फिर स्वागत है मेरे YouTube channel Sandeep online educator पर। तो आज के वीडियो में integration को बहुत ही विस्तार से डिस्कस करेंगे। तो जो हमारा integration चैप्टर है ये class 12 का चैप्टर नंबर 7 है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का टॉपिक integration से। तो हमारा आज का टॉपिक है integration, जिसको हिंदी में समाकलन कहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम integration का डिफिनीशन इसमें जानेंगे कि यानी integration का डिफिनीशन होता क्या है। तो integration का डिफिनेशन हमने यहाँ पे लिखा है कि the reverse process of derivative are called integral या फिर integration या फिर एंटी डेरिवेटिव। इसको मतलब कि integration को तीन नाम से हम जानते हैं, ठीक है। पहला क्या है इंटीग्रल, दूसरा है integration और तीसरा है एंटी डेरिवेटिव। एक और नाम भी है जिसको हम हिंदी में समाकलन कहते हैं, ठीक है। It is denoted by this symbol, मतलब इसको डिनोट करने का एक सिंबल होता है, ठीक है, जो कि देखने में एक सांप की तरह होता है, लेकिन ये क्या होता है, integration का सिंबल होता है। ये सिंबल जहाँ भी लगा रहता है वहाँ पे हम तुरंत पहचान जाएंगे कि जो भी क्वेश्चन दिया गया है वो integration का है, ठीक है। जो भी डेफिनेशन हमने लिखा है उसको मैथमेटिकली रिप्रेजेंट यहाँ पर किए हैं, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे हमने लिखा है कि integration f x d x is equal to f x, ठीक है। फिर यहाँ से आया d by d x f x is equal to f x. तो इसका मतलब क्या हुआ, तो जो कि हमने डिफिनेशन में अभी पढ़ा है कि जो integration होता है वो रिवर्स प्रोसेस ऑफ डेरिवेटिव का होता है, मतलब ये दोनों एक दूसरे के जस्ट, जस्ट अपोजिट होते हैं। अपोजिट होने का मतलब कि अगर differentiation करें तो integration निकलता है, अगर integration करें तो differentiation निकलेगा। कैसे निकलेगा यहाँ पर हम देखेंगे। तो जब हम कोई फंक्शन यहाँ पे मान लिए हैं एफ एक्स, ये कोई फंक्शन है या फलन है, ठीक है, ये फलन है। हम इसको क्या किए, एक्स के सापेक्ष जब इंटीग्रेट किए, एक्स के सापेक्ष जब इसको इंटीग्रेट किए तो हमको आंसर मेरा क्या निकल गया है, एफ एक्स। जब एफ एक्स हमारा आंसर निकल के आया है तो जब हम definition according to definition, definition ये कहता है कि दोनों रिवर्स है, तो इसका मतलब जब इसको हम डेरिवेटिव करेंगे तो ये चीज़ मिलना चाहिए, ठीक है। तो हम इसका क्या किए, डेरिवेटिव किए विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। जब एक्स के रिस्पेक्ट में किए तो ये जो वैल्यू जिसका हम इंटीग्रेट किए थे वो हमको वापस यहाँ पे मिल गया, ठीक है। तो इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि जो integration होता है वो रिवर्स प्रोसेस ऑफ डेरिवेटिव का होता है, ठीक है। और जो भी हमने यहाँ पे सिंबल यूज किए हैं उसको, उसका सभी का नाम यहाँ पे हमने लिखा हुआ है। जैसे कि पहला है ये सिंबल, इसको इंटीग्रल सिंबल कहते हैं, ठीक है। और जो एफ एक्स है ये कोई फंक्शन है, ठीक है, इसको हम क्या कहेंगे, इंटीग्रेंट, जिसको हिंदी में समाकल्य कहते हैं। इंटीग्रेंट उससे कहते हैं, इंटीग्रेंट उस फलन को कहते हैं जिसका हमें integration करना होता है, ठीक है जी।
मतलब जो भी क्वेश्चन में जिसका भी integration करना होगा उसको हम कहेंगे इंटीग्रेंट। मतलब इसके लिए अगर यहाँ पे साइन एक्स है तो इसका मतलब ये साइन एक्स हमारा क्या है, इंटीग्रेंट है, इसको समाकल्य कहेंगे। तो यहाँ पर हमारा एफ एक्स क्या है, इंटीग्रेंट, ठीक है। और जो एफ एक्स है, ये एफ एक्स, तो एफ एक्स वह वैल्यू है जिसका हम integration करने के बाद जो वैल्यू निकल के आता है उसको हम कहते हैं एंटी डेरिवेटिव। एंटी डेरिवेटिव यानी अगर हम इसका साइन एक्स का करें तो साइन एक्स का करने पे करने पे कॉस एक्स आएगा, तो जब कॉस एक्स आएगा तो इसका मतलब कॉस एक्स हमारा क्या है, एंटी डेरिवेटिव, या फिर इसको हम कहेंगे इंटीग्रल, ठीक है। तो मतलब जो भी वैल्यू integration करने के बाद निकलता है उसको हम कहेंगे एंटी डेरिवेटिव या फिर इसको इंटीग्रल कहते हैं, ठीक है। अगला है डी एक्स। अब डी एक्स जो हमने यूज किया है, डी एक्स क्या डिनोट करता है, तो डी एक्स यह बताता है कि जो हम integration या differentiation इन दोनों में से जो भी करते हैं वो किसके रिस्पेक्ट में किया गया है वो यह डिनोट करता है। जैसे कि अगर यहाँ पर बात करें, यहाँ पे लिख दे डी वाई, तो डी वाई यह डिनोट कर रहा है कि यहाँ पर integration या differentiation जो भी हुआ है वो वाई के रिस्पेक्ट में किया गया है। अगर ऐसे लिख दिया जाए integration डी वाई, तो इसका मतलब कि integration with respect to y. अगर लिख दें यहाँ पे डी टी, तो इसका मतलब integration with respect to t, ठीक है। तो मतलब यह डी वाई यह रिप्रेजेंट करता है कि किसे किसके रिस्पेक्ट में या किसके सापेक्ष अवकलन या समाकलन किया गया है। जैसे कि अगर डेरिवेटिव में बात करें तो इसे लिख दिया जाए डी वाई डी एक्स, तो डी वाई डी एक्स का मतलब यहाँ एक्स का यह मतलब है कि अवकलन जो किया गया है वो एक्स के रिस्पेक्ट में यानी एक्स के सापेक्ष किया गया है, ठीक है। अब देखते हैं कुछ एग्जाम्पल से कि सही में हमारा जो integration होता है differentiation का अपोजिट होता है। तो एक क्वेश्चन करने के बाद हमको क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन हमने लिया है लॉग एक्स का डेरिवेटिव करना है एक्स के रिस्पेक्ट में, तो जब लॉग एक्स का एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो हमारा आंसर निकल के आएगा वन बाई एक्स। इसका यह फार्मूला होता है, ठीक है, लॉग एक्स का वन बाई एक्स होता है, ठीक है। इसको हम आगे डिस्कस करेंगे फार्मूले को। तो लॉग एक्स का हो गया वन बाई एक्स। अब डिफिनीशन के आधार पर हम क्या करेंगे, इसको जब इंटीग्रेट करेंगे वन बाई एक्स को तो ये वैल्यू मिलना चाहिए। तो जब हम वन बाई एक्स का इंटीग्रेट किए विथ रिस्पेक्ट टू एक्स तो हमको क्या मिला, लॉग एक्स, ठीक है। मतलब हमारा यहाँ पे डिफिनीशन फॉलो कर रहा है। अगला एग्जाम्पल देखते हैं। हमने लिया है sine x, d by d x sine x का जब डेरिवेटिव करेंगे तो क्या निकल के आएगा, कॉस एक्स। तो जब हम कॉस एक्स का integration जस्ट इसका रिवर्स करेंगे तो कॉस एक्स का integration करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, तो हमारा आंसर क्या निकल के आएगा, साइन एक्स। इससे यह हमें निष्कर्ष निकला कि integration जो होता है अपोजिट होता है किसका, डेरिवेटिव का।
आइए हम देखते हैं कि integration करने के पश्चात लास्ट में सी ऐड क्यों होता है, ठीक है। तो देखते हैं, पहला हेडिंग है हमारा general integral and constant of integration. इसको हिंदी में व्यापक समाकलन तथा समाकलन अचर कहते हैं। इस हेडिंग के अंदर देखते हैं क्या है। When f x is a derivative of phi x and phi x plus c is a derivative of f x with respect to x where c is a constant. अब इसका क्या मतलब है? इसका यह मतलब है कि फाई एक्स कोई फंक्शन है जिसका डेरिवेटिव करने पर एफ एक्स निकला है, ठीक है। Phi x plus c is a derivative of f x. अब कह रहा है कि ये भी डेरिवेटिव ऑफ किसका है, एफ एक्स का है। मतलब फाई एक्स प्लस सी भी डेरिवेटिव है एफ एक्स का with respect to x where c is a constant. मतलब एक्स के सापेक्ष जब हम अवकलन किए तो इसका अवकलन किए तो ए मिला, और एक्स के सापेक्ष ही इसका जब अवकलन किए तो ए मिला, ठीक है। अब इसको रिप्रेजेंट किया गया है मैथमेटिकली, तो यहाँ पे लिखा है d by d x phi x is equal to f x. अब जो हम यहाँ पे बोले हैं वही चीज़ यहाँ पे लिखा है कि फाई एक्स कोई भी फंक्शन है जिसको हम डेरिवेटिव किए तो एफ एक्स मिला है। अब वापस जब इसको हम इंटीग्रेट करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स तो वापस हमको यही चीज़ वैल्यू मिल जाएगा, क्योंकि हम जानते हैं कि integration रिवर्स होता है किसका, differentiation का। तो इसलिए जब इसको वापस इंटीग्रेट करेंगे तो वापस हमको डेरिवेटिव वाला वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, यही जो वैल्यू हमने फंक्शन लिया था फाई एक्स, अब उसी में क्या करेंगे, कोई भी कांस्टेंट ऐड करके देखते हैं, मतलब कोई अचर ऐड करके देखते हैं कि क्या होता है। तो हम क्या किए, डी बाई डी एक्स इसी फाई एक्स में सी ऐड कर दिए। सी मतलब कोई भी अचर हो सकता है, यहाँ पे कोई नंबर हो सकता है। तो यहाँ पे सी जब ऐड कर दिए तब इसका डेरिवेटिव किए तब भी हमको क्या मिल रहा है, एफ एक्स ही मिल रहा है। यहाँ भी एफ एक्स मिल रहा था, जब फाई एक्स था तब भी एफ एक्स मिल रहा था, और जब फाई एक्स प्लस सी था तब भी एफ एक्स मिल रहा है। अब वापस जब इसी का हम integration करेंगे तो वापस हमको यही चीज़ वैल्यू मिलना चाहिए डिफिनेशन के आधार पे, तो यही चीज़ मिला है, ठीक है। तो यही रूल है, इसी रूल को हम फॉलो करेंगे, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन हमारा है d by d x x की पावर फोर प्लस नाइन। तो जब एक क्वेश्चन है इसको हम एक्स के सापेक्ष अवकलन कर किए तो हमारा आंसर क्या निकल गया है, four x cube plus zero. अब ये कैसे आया, इसका फार्मूला होता है एक्स पावर एन का, एक्स पावर एन होता है n n x power n minus one. तो यहाँ पे पावर आगे आ जाता है और पावर में वन माइनस हो जाता है, तो फोर एक्स के पावर क्यूब प्लस जीरो, ये आंसर निकल गया है। अब इसको जब हम वापस इंटीग्रेट करेंगे, जब इंटीग्रेट करेंगे तो ए वैल्यू आना चाहिए।
ठीक है, तो ये वैल्यू आना चाहिए। तो हमारा आया क्या, यहाँ पे आया एक्स पावर फोर, हमारा आना चाहिए x power four plus nine आना चाहिए। ठीक है, क्योंकि integration यहाँ पे फार्मूला लगाएंगे तो यहाँ पे फार्मूला होता है x power n plus one upon n plus one. तो यहाँ पे जब करेंगे तो यहाँ से four x power plus one add one add हो जाएगा और नीचे भी वन ऐड हो जाएगा, तो फोर फोर से कैंसिल, तो यहाँ से बचा एक्स पावर फोर, तो एक्स पावर फोर बचा, लेकिन हमारा आना चाहिए था x power four plus nine, तो नाइन नहीं आ पाया कांस्टेंट। तो उसी कांस्टेंट को हम यहाँ पे शो करने के लिए, दिखाने के लिए यहाँ पे एक सी कांस्टेंट ऐड कर देते हैं। तो इससे हमको यह पता चल जाता है कि डेरिवेटिव में कोई भी कांस्टेंट ऐड था और वो कांस्टेंट integration में भी है। ठीक है, तो इसी को हम दिखाने के लिए, इसी को शो करने के लिए हम यहाँ पर सी ऐड कर देते हैं, जिससे कि हमारा डिफिनीशन गलत ना हो पाए। अगर यहाँ पे सी ऐड नहीं करेंगे तो हमारा मेरा डिफिनीशन गलत हो जाएगा, क्योंकि वो वह चीज़ वापस नहीं आ रहा है। अगर ये चीज़ वापस नहीं आ रहा है तो इसका मतलब डिफिनीशन गलत हो जाएगा। तो इसी डिफिनीशन को सही रखने के लिए यहाँ पर सी ऐड कर देते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, d by d x x power seven plus two hundred. जब इसका हम एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो यहाँ से आएगा seven x power six plus zero. अब जब इसको वापस इंटीग्रेट करेंगे तो जब इंटीग्रेट करेंगे तो ये चीज़ मिलना चाहिए, तो ये चीज़ नहीं मिल पाया। यहाँ पे हमारा क्या आया, एक्स के पावर सेवन, तो जब एक्स के पावर सेवन आया तो हमारा टू हंड्रेड नहीं आ पाया। तो इसको शो करने के लिए, यही चीज़ दिखाने के लिए इसमें सी ऐड कर फिर से कर दिया गया कि यहाँ पर डेरिवेटिव में जो टू हंड्रेड कांस्टेंट था और इसमें भी एक इंटीग्रल में भी एक कांस्टेंट है। ठीक है, अब हम देखेंगे types of integral, मतलब समाकलन के प्रकार। समाकलन कितने प्रकार के होते हैं ये देखेंगे। तो समाकलन दो प्रकार के होते हैं, पहला है indefinite integral और दूसरा है definite integral. ठीक है, तो सबसे पहले indefinite integral को देखते हैं। Indefinite integral को अनिश्चित समाकलन कहते हैं हिंदी में। अनिश्चित समाकलन कुछ इस प्रकार से लिखा होता है। ठीक है, integration f x d x is equal to f x plus c, मतलब इसमें सी ऐड किया जाता है और कोई भी इसमें लिमिट शो नहीं किया जाता है। ठीक है, मतलब इसको अनिश्चित समाकलन में लिमिट नहीं दिया जाता है और इसमें सी ऐड करते हैं। Indefinite integral को indefinite integral में जितने भी क्वेश्चन होते हैं सबको सॉल्व करने के लिए तीन मेथड दिया गया है। तो पहला मेथड है उसको कहते हैं substitution मेथड, या हिंदी में इसको प्रतिस्थापन विधि कहते हैं। दूसरा है इंटीग्रल बाय पार्शियल, इसको हिंदी में आंशिक भिन्न द्वारा समाकलन कहते हैं। और तीसरा है इंटीग्रल By Part, इसको हिंदी में खंडशः समाकलन कहते हैं। ठीक है, तो इसी तीनों मेथड को हम स्टेप बाय स्टेप आगे के वीडियो में डिस्कस करेंगे कि substitution method, integration by partial, integration by part, ये सभी क्या होते हैं और इस पर क्वेश्चन कैसे लगाया जाता है, इस सभी को हम आगे के वीडियो में डिस्कस करेंगे। definite integral जिसको निश्चित समाकलन कहते हैं, वह निश्चित समाकलन कुछ इस प्रकार से लिखा जाता है, जिसमें लिमिट दिया रहेगा, यहाँ पर ऊपर नीचे कोई ना कोई नंबर दिया रहता है और इसमें सी ऐड नहीं किया जाता है, मतलब इसमें सी ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, तो जो नीचे लिखा रहता है एक ही जगह उसको कहते हैं लोअर लिमिट। ठीक है, ये दोनों लिमिट है, तो जो नीचे रहता है उसको लोअर लिमिट कहते हैं, यानी इसको हिंदी में निम्न सीमा कहते हैं। और जो ऊपर लिखा रहता है बी के स्थान पर, ठीक है, उसको अपर अपर लिमिट कहते हैं, इसको हिंदी में उच्च सीमा कहते हैं। ठीक है, तो ये हमारे थे types of integral.